IBPS bank exam 2021 eligibility criteria क्या होगा? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया IBPS की जो भर्ती आई है 2021 में, साथ ही में कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, Education क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, क्या मिनिमम परसेंटेज होनी चाहिए, ये सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का all exam guide चैनल में। आपके लिए ये चैनल स्पेशली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे ये वीडियो लेकर आया है। आप सभी की डिमांड थी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताएं कि IBPS PO की, IBPS RRB की, IBPS क्लर्क की और SO की। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर IBPS RRB सबसे पहली पोस्ट आती है। थोड़ा सा आपको IBPS के बारे में ब्रीफ हो जाएगा। IBPS PO की उसके बाद आती है, IBPS क्लर्क उसके बाद, और फोर्थ नंबर पे IBPS SO specialist officer. यही सीक्वेंस से आपकी पोस्ट आती है IBPS की। अगर आप पहली बार IBPS या बैंकिंग करियर में अपना बैंक में जॉब में चाहते हैं पाना, तो आप ये इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं बहुत ईजिली। पूरा वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, क्योंकि इस पूरे वीडियो में मैं आपको ये सब बता रहा हूँ कि क्या मिनिमम परसेंटेज होनी चाहिए, Education क्वालिफिकेशन, एज आपकी क्या होनी चाहिए। छोटा सा वीडियो है पर पूरा यूजफुल है आपके लिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इससे ये पता पड़ेगा कि कितना आपको पसंद आ रहा है और इस तरह के पूरी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन और मैं आपके लिए इस तरह से लाता रहूँगा इसी प्रकार से। तो आज जो हम बात करने वाले हैं दोस्तों, आज ये वीडियो में हम बात करेंगे एक ही पोस्ट के लिए, वो है IBPS PO 2021। जी हाँ दोस्तों, IBPS PO, PO की बात करेंगे। उसके बाद में जो वीडियो आएंगे अपकमिंग वो IBPS RRB पे आएगा, उसके बाद में क्लर्क पे और एस SO पे। जैसा कि बात करें IBPS 2021 का जो कैलेंडर आने वाला है वो आपके लिए जल्दी ही आने वाला है और उसका वीडियो आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। कितनी पोस्ट आएगी, क्या, वो सब कुछ एक एक डिटेल में आपको चीज़ें मिल जाएगी। आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे तो all exam guide चैनल पे आपको यूज़फुल कंटेंट हम देते रहेंगे। हम आशा करेंगे आपको ये वीडियो पसंद आएगा इसी तरह से। तो बढ़ते हैं आगे, IBPS PO के बारे में बात करते हैं। IBPS PO 2021-22, तो क्या आप इस बार बैंक की जॉब पाना चाहते हैं जिसमें आप क्या एक प्रोबेशनरी ऑफिसर बनना चाहते हैं? जी हाँ दोस्तों, आपके इसकी फुल फॉर्म होती है प्रोबेशनरी ऑफिसर या फिर मैनेजमेंट ट्रेनिंग। तो आपको मैं बता दूं कि ये कौन सा फेस होगा दोस्तों, CRP PO MT eleventh phase होगा। जी हाँ दोस्तों, ये कौन सा फेस होगा, इलेवेंथ फेस होगा, क्योंकि इससे पहले जो फेस था वो था टेंथ फेस। तो इस बार ये कौन सा फेस होगा, इलेवेंथ फेस। और इसकी वैकेंसी ये कब के लिए है, 2022-23। जी हाँ दोस्तों, 2021 में आपका एग्जाम होगा, 21 में आपका एग्जाम हो रहा है और 22 और 23 में आपकी वैकेंसी लग जाएगी 101% डेफिनेटली। तो दोस्तों आप अभी से ये वीडियो देखने के बाद से ही अपनी जो प्रिपरेशन है उसको कंटिन्यू रखें, ठीक है। मैं मुद्दे पे आता हूँ, मेन जो बात है वो बता देता हूँ, उसके बाद में आपसे मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात करूँगा, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर बात आ रही है एज की, तो ये रहा आपका सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसका आंसर कि आपकी एज क्या होनी चाहिए जो कि आप एलिजिबल हैं। तो सबसे पहले अगर आप तैयारी के लिए सोच रहे हैं तो आपको ये वीडियो बहुत ज़रूरी देख लेना चाहिए। आपके जितने भी दोस्त हैं सब तक फैला दो इस वीडियो को, क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं वो व्यर्थ ना जाएं। अपनी एज देख लीजिए कि आप एलिजिबल भी हैं या नहीं हैं। तो दोस्तों आपकी जो एज है एज ऑन फर्स्ट अगस्त 2021 तक आपकी जो एज होनी चाहिए बिटवीन 20 टू 30 ईयर्स, 20 से 30 साल के बीच आपकी एज होनी चाहिए अगर आप IBPS PO के लिए सोच रहे हैं तो। तो देख लीजिए दोस्तों आपकी एज क्या है। अब एक और सवाल आता है कि आ, मतलब 20 साल का हूँ, 30 साल, 20 से 30 साल के बीच हैं, कब, कौन सी डेट तक? तो आपकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग इसको देखना पड़ेगा दोस्तों कि आपकी डेट ऑफ बर्थ इस डेट से लेकर इस डेट के बीच है, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो बात करते हैं अब डेट ऑफ बर्थ की। तो ये देखिए दोस्तों, candidate should have not been born earlier than और लेटर देन। तो अर्लियर देन कितना आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, सेकेंड ऑफ अगस्त 1991 से लेकर फर्स्ट ऑफ अगस्त 2021, 2001। तो इस एज के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो डेफिनेटली आप एलिजिबल हैं IBPS PO के लिए। बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, गौर से देख लो, इस स्क्रीन को अच्छे से देख लो, यही है वो सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है सवाल। और सबसे इम्पोर्टेंट बात भी यही है, अब जब से कि आप इंतज़ार कर रहे हैं 2021 का, देखो अभी रिजल्ट आया है IBPS का, PO का, IBPS RRB clerk, IBPS RRB PO का। तो जो लोग प्रीलिम्स क्लियर भी नहीं हुआ है जिनका, तो उनको तो डेफिनेटली ये सोच लेना है कि हमको अब की बार ये सीट नहीं छोड़नी है IBPS की जो 2021 की आने वाली है। तो दोस्तों आज ही से तैयारी स्टार्ट कर दो। ये रही आपकी एज, आप देख लीजिए, अगर आप एलिजिबल हैं तो आप अभी से स्टार्ट कर दें अपनी प्रिपरेशन। अपनी जीके को बहुत स्ट्रॉन्ग करें, अपनी रीजनिंग, मैथ, क्वांट सबको अच्छे से कर लें, इंग्लिश, हर सब्जेक्ट में आप अच्छे से, और ज़्यादा कुछ नहीं है, आप मिनिमम ये बात आपको मैं बता दूं प्रैक्टिकली, आपको सिर्फ और सिर्फ मुश्किल से पाँच, चार से छः महीने की प्रिपरेशन करनी है। फोर टू सिक्स मंथ की आप प्रॉपर अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो डेफिनेटली आप सीट को क्रैक कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपका जो, आपको जो गाइडेंस मिल रही है वो किस तरह से मिल रही है। क्या आपने एग्जाम पैटर्न देखा प्रॉपर, क्या आपने सिलेबस को प्रॉपर फॉलो किया, क्या आपने वो टॉपिक पढ़ लिए जो आने वाले ही नहीं थे, क्या आपने वही टॉपिक पढ़े जो कि आने वाले हैं। तो दोस्तों ऐसा ही होता है, कई बार क्या होता है कि दो साल लग जाते हैं, एक साल लग जाता है, पूरा पूरा तीन साल लग जाते हैं। क्या होता है कि हम जो पढ़ते हैं उसमें से कुछ आता ही नहीं है और क्वेश्चन कुछ और कहीं से आ जाते हैं। तो आपको इस चैनल पे कई मेरे ऐसे वीडियो हैं जिसमें आपको इंग्लिश के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, सिलेबस मिल जाएगा, टॉपिक्स मिल जाएंगे, आप पूरा चैनल देख सकते हैं अच्छे से। और इस साल के लिए और मैं नए अपडेट्स लाके आपको दूंगा, हर तरह की वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बात करते हैं कि ये तो है आपकी डेट, कि इस डेट से लेकर इस डेट के बीच आपकी एज होनी चाहिए। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपना कमेंट करें और आपको उसका जवाब ज़रूर मिलेगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जो एक और चीज़ है कि आपका अगर कोई एज रिलैक्सेशंस देखना चाहते हैं तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा एज रिलैक्सेशंस के बारे में, तो एस टी एस सी को फाइव इयर्स का है, ओ बी सी को थ्री इयर्स का है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को टेन इयर्स का है। ये सब एज रिलैक्सेशंस हर साल की तरह ये सब आप जब जानते ही हैं, इन सब के बारे में तो क्या ही बताऊँ मैं। बात करते हैं Education क्वालिफिकेशंस की और Experience की। दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लोग इसके बारे में भी सोचते हैं, पूछते हैं, कंफ्यूज रहते हैं कि भाई Education क्वालिफिकेशन और Experience. तो दोस्तों ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। IBPS PO 2021-22 की वैकेंसी में आप, जैसे कि हर साल होता है, ये मैं स्पेशली बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हो सकता है कुछ ऐसे व्यूअर्स भी हों, कुछ मेरे ऐसे दोस्त हों जो कि पहली बार बैंक की तैयारी कर रहे हो, उन्हें ना पता हो कि भाई इसमें Education क्वालिफिकेशन क्या होती है। हो सकता है आप में से बहुत से लोग वही हों जिनको पता है कि क्या Education क्वालिफिकेशन होती है और क्या Experience होता है। फिर मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि नए लोग भी हो सकते हैं जो कि इस साल एलिजिबल हुए हैं और ये वैकेंसी के लिए अप्लाई करने वाले हैं। दोस्तों ये रही आपकी Education क्वालिफिकेशन। एक आपके पास डिग्री होनी चाहिए जो कि प्रॉपर रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए, ठीक है। वो डिग्री कौन सी होनी चाहिए? मिनिमम ग्रेजुएशन। जी हाँ दोस्तों, ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए recognised by the government of India university से होनी चाहिए, ठीक है। The candidate must have valid marksheet, degree certificate. Valid होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई फर्जी डिग्री है, फर्जी यूनिवर्सिटी से है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसमें भी एक चीज़ और आती है कि आपकी ग्रेजुएशन कब तक कंप्लीट होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आ, मैं टेंटेटिव दिया है इस चीज़ को एज ऑन अगस्त 2021। अगस्त में कौन सी तारीख तक के लिए वो मांगेंगे ये जल्दी ही मैं आपको नोटिफिकेशन ऑफिशियली जब आएगा तब बता दूंगा, बट ये टेंटेटिवली है कि अगस्त में आपकी डिग्री होनी चाहिए, अगस्त तक आपके पास होनी चाहिए ग्रेजुएशन की, तो आप एलिजिबल हैं इसी 2021 में, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों, तो हाँ ये भी सोच लो जो लोग अभी फाइनल ईयर में हैं, तो आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि यार हमारा एग्ज़ाम तो अब होगा, तो बिल्कुल आपका एग्ज़ाम होगा, अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, आपकी डिग्री आ जाएगी, आपकी मार्कशीट आ जाएगी। कहने का मतलब आपको मार्कशीट की रिक्वायरमेंट तो तब पड़ेगी फिजिकली जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंटेशन होगा, तो आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मतलब इस तरह के ना छोटे छोटे जो सवाल होते हैं ना, इनकी वजह से लोग घबरा जाते हैं कभी कभी।
तो कोई भी क्वेश्चन हो आप इजीली हमसे पूछें और जल्दी ज्वाइन बटन भी कर देंगे आपके लिए चालू, जिससे आप क्या है कि स्पेशली आप हमसे चैट भी कर सकते हैं और हमारे Telegram से भी आप जुड़ जाएं और इंस्टाग्राम से भी जुड़ जाएं, ठीक है। इन सब पे भी हम अपडेट करना स्टार्ट कर दिया है हमने। तो दोस्तों मेन चीज़ ये है कि आपके पास प्रॉपर मार्कशीट होनी चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रहे हैं अभी और आपका फाइनल ईयर है तो आपका एग्ज़ाम होगा, जो कि डेट आ गई है ऑफिशियली गवर्नमेंट की तरफ से कि मई से लेकर जून के बीच तक हो जाएगा, तो लास्ट जून तक हो जाएगा, तो उसका रिजल्ट आपका अगस्त तक आ जाएगा। रिजल्ट आपका आ गया, that's mean you are eligible. आप फॉर्म भरते वक्त अपना फॉर्म भर सकते हैं इजीली, आपको फिजिकली मार्कशीट की ज़रूरत नहीं है अभी अगस्त में, ठीक है। अगस्त तक आप पास होने चाहिए, इसका मतलब सिर्फ ये है, ठीक है, मिसगाइड मत होइएगा। अब आगे बढ़ते हैं कि Experience क्या चाहिए। तो बहुत ही अच्छी खबरी है, खुशखबरी है सॉरी, कि आपको कोई Experience नहीं चाहिए, फ्रेशर्स कैन अप्लाई। बिल्कुल दोस्तों, ये ऐसी भर्ती है जिसमें कोई Experience की रिक्वायरमेंट नहीं है। फ्रेशर अगर आप हैं तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, ये भी सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये सवाल मैं हर साल बताता हूँ और इसीलिए इसको फिर से मैंने पॉइंट आउट किया है कि how much marks and percentage required in graduation. तो ग्रेजुएशन में ऐसा कोई नहीं है। क्या होता है कि वो नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ लिखा हुआ आता है कि fifty four point nine nine percent और fifty nine point nine nine percent ऐसा कुछ लिखा हुआ आता है वहाँ पर नोटिफिकेशन में। तो लोग क्या करते हैं, स्टूडेंट्स क्या करते हैं मेरे प्रिय दोस्त, वो उसको पढ़ते नहीं है पूरी लाइन को प्रॉपर, और वो सोचते हैं कि यार fifty four point nine nine minimum percentage चाहिए या फिर fifty nine point nine nine percentage चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वो जो लिखा हुआ होता है वो ये लिखा हुआ होता है कि आपकी परसेंटेज अगर fifty four point nine nine percent है तो उसको फिफ्टी फाइव परसेंट कैलकुलेट नहीं किया जाएगा, दैट्स इट. उसका और कोई मतलब नहीं होता है। अगर आपकी परसेंटेज 59.99 है तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा 60%, विच इज़ रॉन्ग. तो उसका मतलब ये होता है, दैट्स इट. अब यहाँ पर अगर आप थर्ड डिवीज़न भी पास हुए हैं, सेकंड डिवीज़न भी पास हुए हैं, आपकी परसेंटेज मैटर नहीं करती है, आप एलिजिबल हैं दोस्तों, पूरी छूट है IBPS PO में, कोई परसेंटेज का रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई लोड नहीं लेना है आपको। सिंपली आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। साथ ही में लाइक कर दो वीडियो, अगर अभी भी नहीं किया तो अब तो लाइक कर दो, ठीक है। अब और क्या क्वेश्चन बच गया, तो अब आपका अगर कोई भी क्वेश्चन बच गया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके हमको कमेंट कर दो और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाओ। Telegram पे जुड़ जाओ, इंस्टाग्राम पे जुड़ जाओ, सभी पे जुड़ जाओ। करंट अफेयर मैं डेली लेकर आता हूँ, आप लोग देखें उसको। वो करंट अफेयर जो है स्पेशली IBPS बैंक, रेलवे और एसएससी, इन सभी के लिए हैं। मैं स्पेशली IBPS के लिए भी ले आऊँगा और हर एक एग्जाम के लिए भी लेकर आने वाला हूँ। करंट अफेयर टेस्ट सीरीज भी जल्दी ही लेकर आने वाला हूँ अलग से, स्पेशली बेस्ट टेस्ट सीरीज। ठीक है दोस्तों, जुड़े रहना है जब तक All Exam Guide चैनल के साथ में। अब आगे नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए मैं लेकर आने वाला हूँ क्या, IBPS आरआरबी की एलिजिबिलिटी क्या होगा, IBPS क्लर्क के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा और Education क्वालिफिकेशन क्या होगी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़िए और अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, टाइम मत वेस्ट कीजिए, क्योंकि दोस्तों टाइम बहुत कम बचा है आपके पास में। आज जनवरी में आप स्टार्ट कर दें अपनी प्रिपरेशन तो आराम से आप अगस्त तक बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे और उसके बाद हम रिवीजन करेंगे। मतलब हम रिवीजन कब से चालू कर देंगे, इनफैक्ट हम रिवीजन कर देंगे स्टार्ट मार्च अप्रैल से। तीन महीने में आप कोर्स को कवर अप करने की कोशिश कीजिए फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट, उसके बाद हम रिवीजन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चंस होंगे लास्ट ईयर के और हर चीज़ों पे हम बात करेंगे और आप लोगों के जवाब देखेंगे। Wish you very all the best. जय हिंद।